आज हम लोग आपकी कक्षा दस के अध्याय छः में हिमालय से हिमालय से शीर्षक से कविता है, जिसकी रचना महादेवी वर्मा जी ने की है। आज इसके पहले पद्यांश की व्याख्या सीखते हैं। बहुत ही सरल है, यदि आप थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो बात समझ में आ जाएगी। चलिए सबसे पहले हम लोग इसमें आए हुए सभी शब्दों के अर्थ को देख लें, क्योंकि यदि आपको सभी शब्दों के अर्थ मालूम हो जाएंगे तो व्याख्या आप अपने से कर ले जाएंगे। चलिए, हे हे अर्थात ये शब्द हिमालय के लिए आया है। हे अर्थात हिमालय। चीर मतलब हमेशा से, महान वही रहेगा, यह भी वही रहेगा। स्वर्ण रश्मि माने सुनहरी किरणें, रश्मि माने किरणें होता है, स्वर्ण माने सुनहरी, तो स्वर्ण रश्मि माने सुनहरी किरणें। यहाँ पे जो महादेवी वर्मा कवित्री जी हैं, वो सुबह जो सूरज निकलता है तो उसकी जो पीली किरणें होती हैं उसको उन्होंने स्वर्ण रश्मि कहा है, ठीक है। छू छू कर, श्वेत माने सफ़ेद, भाल माने सिर या मस्तक। बरसा जाती है अर्थात बिखेर जाती है या फैला जाती है। रंगीन हास माने रंगीन हंसी, हास माने हंसी, तो रंगीन हास माने रंगीन हंसी। सेली माने पगड़ी, जो सिर पर बांधते हैं सेली पगड़ी। बनता है वही रहेगा। इंद्रधनुष भी वही रहेगा। परिमल माने सुगंधित, मल मल माने अंग अंग, जाता वही रहेगा, नहीं बदलेगा। बतास माने हवा, पर माने लेकिन, रागहीन माने प्रेम रहित, जिसको किसी से प्रेम न हो, रागहीन प्रेम रहित। तू वही रहेगा। हिमनिधान हिमालय। सभी कठिन शब्द हो गए। हम लोग इसकी व्याख्या करें, चूँकि ये पहला पद्यांश है तो हम लोग संदर्भ भी लिख लेते हैं और प्रसंग भी। तो आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी काव्य खंड में संकलित हिमालय से शेष अवतरित है। इसके, इसकी रचयिता इसकी रचयिता सुप्रसिद्ध कवयित्री महादेवी वर्मा जी हैं और यह उनके काव्य संग्रह सांध्य गीत से लिया गया है। और आपका जो संदर्भ है वो पूरा हो जाएगा। चलिए प्रसंग भी लिख लेते हैं। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवयित्री महादेवी वर्मा जी ने हिमालय की महानता और उसके वैराग्य भाव का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब व्याख्या की बात कर लेते हैं।
आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और पहले अपनी तरफ से थोड़ा सा जोड़ के लिखेंगे। प्रस्तुत पद्यांश में, प्रस्तुत पद्यांश में महादेवी वर्मा जी, महादेवी वर्मा जी हिमालय की महानता का वर्णन करते हुए कहती हैं। इतना आप अपनी तरफ से जोड़ दीजिए। वर्णन करते हुए कहती हैं, हे पर्वतराज हिमालय तुम तो, अपने जोड़िए, हे पर्वतराज हिमालय तुम तो हमेशा से महान हो, तुम चिरकाल से महान, हमेशा से महान हो। यह सूरज की सुनहरी किरणें तुम्हारे सफ़ेद मस्तक को छूकर तुम्हारे चारों ओर, फिर इतना अपने जोड़िए, तुम्हारे चारों ओर रंगीन हंसी फैला जाती हैं, फैला जाती हैं। बर्फ पर, बर्फ पर सूरज की किरणों के पड़ने से, इतना आपने जोड़ना है, बर्फ पर सूरज की किरणों के पड़ने से ऐसा लगता है जैसे, ऐसा लगता है जैसे तुमने इंद्रधनुष की, इंद्रधनुष की पगड़ी धारण कर रखी है, इंद्रधनुष की पगड़ी धारण कर रखी है। सुगंधित हवाएं, सुगंधित हवाएं तुम्हारे अंग अंग को सुगंधित कर जाती हैं। सुगंधित हवाएं तुम्हारे अंग अंग को सुगंधित कर जाती हैं। लेकिन, लेकिन हे पर्वतराज हिमालय, तुम्हारे ऊपर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है और तुम वैरागी की तरह रागहीन बने रहते हो, इसीलिए तुम चिरकाल से महान हो। और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। अगर कहीं कोई दिक्कत है तो एक बार मैं बहुत जल्दी से आपको फिर से बता देता हूँ कि कैसे आपको लिखना है। आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और पहले अपनी तरफ से जोड़कर लिखेंगे। प्रस्तुत पद्यांश में महादेवी वर्मा जी हिमालय की महानता का वर्णन करते हुए कहती हैं, हे पर्वतराज हिमालय तुम तो हमेशा से महान रहे हो। यह सुनहरी किरणें तुम्हारे सफ़ेद मस्तक को छूकर तुम्हारे चारों ओर, अपने जोड़ना है, तुम्हारे चारों ओर रंगीन हंसी बिखेर जाती हैं। बर्फ पर सुनहरी किरणों के पड़ने से ऐसा लगता है जैसे तुमने इंद्रधनुष की पगड़ी पहन रखी है या धारण कर रखी है, पहन रखी है। सुगंधित हवाएं तुम्हारे अंग अंग को सुगंधित कर जाती हैं, लेकिन हे पर्वतराज हिमालय तुम पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता और तुम वैरागी की तरह रागहीन बने रहते हो, इसीलिए तो तुम महान हो। और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी।